Hello everyone, very very good morning, कैसे हूँ, खूब करता हूँ, आप सब लोग अच्छे ही होंगे आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UPBA 2023 के बारे में की BA first semester का exam किस मन्त में होगा exam की तैयरी कैसे करें, BA first semester की best book कौन सी है, notes कौन सी है कैसे BA में अच्छे percentage लाएं, ये भी आप होता हूँगा और क्या अभी BA में direct admission हो सकता है या नहीं हो सकता है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है ऐसी ही BA DLA teaching exam की पलपल की latest authentic update पाने के लिए अभी कभी इस चैनल को subscribe करें ताकि जो भी update आए, वो update आपको सबसे पहले हमारे चैनल के मादम से मिल सके चली वीडियो को start करते हैं अगर आपनों को मुझे बाचीत करने ही तो आप लोग मुझे Instagram पे follow कर सकते हैं आप लोग मुझे बाचीत कर सकते हैं, discussion कर सकते हैं चलीए, सबसे पहले हम बात करेंगे कि be a first semester का exam किस मन्त में होगा देखे, कुछ इनवस्टी में exams semester wise होते हैं कुछ इनवस्टी में exams जो है yearly based होते हैं आप लोग admission ले लिए होंगे, आपको पता भी चल गया होगा कि हमारे college में, हमारे university में किस तरीके से, किस टाइप से exam होता है देखे, अगर आपका semester wise exam होगा तो आपके जो exams होंगे dear, ये अभी आपका number start है अभी तो देखे, admission start है, अभी मैं बताऊँगा कब तक admission अभी होंगे be a के देखे, अभी आपके पास समय है, December उसके बाद January है, February है, March है, April है, मई है देखे, मैं पता दूँ, be a first semester का अगर semester wise आपके exam हो रहे हैं तो December, January, February, March, April ये पाँच महीने का समय ये मान के चलिए कि April last में, April last में आपका exam हर हाल में हो जाएगा ओके, वहीं अगर आपका yearly base exam है तो ये मान के चलिए कि December से आप आठ महीने आइट कर लिजे, आठ महीने बाद आपके exam हो जाएंगे Early base में किवल दो ही paper होते हैं, semester wise में total 4 paper होते हैं 4 semester होता है, तो 4 paper आपके होंगे तो ये आप लोगों पता चल गया कि आपका exam कब होगा, देखे exam की तयारी कैसे करें, क्या अभी से B.A.D. की तयारी स्टार्ट कर दीने चाहिए तो मैं कहूंगा अभी से आप लोग परिशान मत होगे Other competitive exam की जो है preparation कर रहे हैं, तो उसकी तयारी करें देखे, B.A.D. का जो है, इसमें क्या होता है, कुछ इन्वस्टी का थोड़ा pattern change है उसमें क्या होता है, थोड़ा objective question पूछ ले आते हैं तो अगर आपके exam में objective question पूछे जा रहे हैं तो थोड़ा सा आप लोग मतलब अभी नहीं में गर रहा हूं आप दो महीने भी देदी है न, तो आपका अच्छा percentage आजागा B.A.D. में क्या होता है, लिखने का number इसमें मिलता है बस अच्छे से आप लोग पढ़ लेंगे series, अब यह मैं बताओं का कौनसी book आपको पढ़नी है बस उसको पढ़ लेना है, अच्छे से दो बार पढ़ लेना है और थोड़ा सा लिखने के practice कर लेना है बस 75, 80% से नीचे आपका नहीं आएगा, यह मेरी guarantee है और B.A.D. में बता दूँ ज्यादा मैं percentage, मतलब बता दूँ मैं ज्यादा percentage बनता भी नहीं है 80 highest मैं बता दूँ, 80 highest है, D.A.D. में अच्छा खासा percentage बनता है, क्योंकि उसमें क्या होता है वन लाइनर question पूछे आते हैं, अब जटी question पूछे आते हैं, तो इसलिए उसमें क्या होता है solid number मिलते हैं, इस वज़े से उसमें क्या होता है, percentage मिल जाता है अब B.A.D. में जो बच्चा लिखेगा, उसका अच्छा percentage आएगा तो तैयरी ऐसे ही करना है, देखें, आपको book notes, इन में से कौन सल लेना है तो notes आपको लेना है, जो notes आती हैं, exam, जो आप लोग graduation का paper दिये होंगे तो easy notes, sahara notes, essay आती हैं, विद्या के नाम से हैं आप लोग पढ़े होंगे, graduation में, inter में तो वही जो exam time आती हैं, दो मंत पहले, उसको आपको लेना है series जो आती हैं, किसी भी प्रकाशन की series ले लेना, वो सबसे best होती है A1 की आती हैं, अगर आप लोग लहाबाद state university से beat कर रहे हैं, तो A1 की बढ़िया होती है, वो भी होती है उससे आप लोग provision कर सकते हैं, ठीक है, तो notes आप लोग लेना, books में परिशान मत होना books कोई जरूरी नहीं है, मोटी मोटी ले लेंगे, आप लोग पढ़ नहीं पाएंगे, रिवाइस नहीं कर पाएंगे तो सबसे बढ़िया है, वो जो A1, सहारा, किसी भी प्रकाशन की आती हो आपकी area में, तो उसको आप लोग लेजेगा हो बस उसके बारे में लिखिये, page full करना है बस, 30 page है तो कम से कम 27-27 तो full करके आईए ही आईए, बस यही है, सबसे 100 ट्रिक, exam में अच्छे percentage लाने की B.E.D. में, तो यही है, क्या अब B.E.D. में परविस होता है, बेलकुन हो सकता है, अभी 23 तारीक तक B.E.D. में परविस होत होना है, मातर दो महीने, हम लोग तो B.E.D. जब करते थे, 15-20 दिन पढ़ते थे, मातर 15-20 दिन, एक बार पढ़ें, काम खतम, लिख के आना है, हमें page full करने से मतलब रहता था बस, heading अच्छे से डालिए, page full करिए, बस, आपके numbers अच्छे आएंगे बस, ठीक है, और नकल करन इसी गलतिया मत करना, तीन घंटे आपको मिलेंगे, दो घंटे जो भी मिलते हो, आप pattern change हो गया है, हम लोग जब B.E.D. करते थे, तीन घंटे की समय मिलता था, बाई, नकल करोगे तो आधा समय, यह मानन के लिए कि 30-45 मिनट आपको सर्च करने में, इधर उधर करने में उतने में आपका दो long answer हो जाएगा, 30-40 नमबर उतने में बना सकते हो, ठीक है, तो question तो बिलकुन आपको नहीं छोड़ना है, अभी से ये बात notice कर लिजे, question नहीं छोड़ना है, पूरे question attempt करने हैं, ठीक है, सबसे पहले जो question की आते हैं, long वाले की आते हैं, जो ज़्यादा करने का कोई मतलब नहीं है, कि यह ज़्यादा हम word लिख देंगे, तो हमें अच्छे नमबर मिल जागा थे, ऐसी गलती मत करना, ठीक है, तो यहीं है, thought, tips, tips, आप लोग मेरे साथ जुड़े रहो, आपकी necessary help मिलेगी, B8 की जो भी update आएंगी, वो update आपको मिलती रहेंगी, ब बाबा, ठेक है, thank you so much, have a nice day.